आज मैं आप लोगों के साथ किड्स स्पेशल दो लंच बॉक्स की recipe शेयर कर रही हूँ। दोनों ही इतनी स्वादिष्ट बन करके तैयार होगी ना कि बच्चे स्कूल से आने के बाद आपसे वापस इसी recipe की डिमांड करेंगे। इतनी अच्छी recipe है और साथ ही साथ दोनों बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। और जब हम बच्चों को मॉर्निंग में लंच बॉक्स देते हैं ना तो उतना मॉर्निंग कुछ करने का मन नहीं करता है। तो ये बहुत ही फटाफट वाली recipe है, बिल्कुल भी आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इन्हें बनाने में। और थोड़ी बहुत प्रिपरेशन आप रात में भी कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर स्वीट कॉर्न लिया है तो ये आप पहले भी बॉईल करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर स्वीट कॉर्न को मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया और ये मैंने आधा स्वीट कॉर्न यहाँ पर यूज़ किया है। आप चाहें तो चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें बारीक कटा हरा धनिया ऐड किया है और अब मैं इसमें गाजर ऐड कर रही हूँ। तो इसी तरह से कद्दूकस करके गाजर ऐड कीजिएगा। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक से डेढ़ उबले हुए आलू, जिससे कि इसमें अच्छी सी बाइंडिंग आएगी। तो बेसिकली मैं यहाँ पर बना रही हूँ स्वीट कॉर्न की टिक्की और ये इतनी स्वादिष्ट बनेगी ना कि बच्चे क्या बड़े भी इसे बहुत मन से खाएँगे। अब इसमें ऐड कर रही हूँ तीन चम्मच के करीब डेसिकेटेड कोकोनट। कोकोनट से टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो स्किप मत कीजिएगा। साथ ही नमक और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है। तो इसमें ना आलू से ही बहुत ही अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी अगर आप स्वीट कॉर्न को बारीक चॉप करेंगे तो। लेकिन कई बार क्या होता है ना कि इसमें अगर बाइंडिंग नहीं आया ना तो इसमें एक चम्मच के करीब आप बेसन ऐड कर दें या फिर आटा ऐड कर सकते हैं। हाथों में मैंने यहाँ पर थोड़ा सा तेल लगा लिया और इसे टिक्की का शेप देंगे। तो आज मैं यहाँ पर ऑयल शेप में टिक्की बना रही हूँ, आप चाहें तो राउंड भी बना सकते हैं, लेकिन कुछ डिफरेंट शेप में ट्राई करने से ना बच्चे बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और उन्हें कुछ अलग सा फील होता है। और एक ख़ास बात है इन टिक्कियों की कि आप इन्हें बना करके इसे एज it is इसी तरह से आप फ्रीजर कर दें, उसके बाद आप इसे जिपलॉक बैग में रख सकते हैं एक वीक तक, दो वीक तक, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। और जब भी आपको बच्चों को लंच बॉक्स के लिए देना हो तो आप इन्हें निकालें और तवे में या फिर आप चाहें तो सेलो फ्राई कर लें या फिर इसे सिर्फ सेक लें इसी तरह से जैसे मैं सेक रही हूँ, बहुत ही जल्दी से फटाफट से रेडी हो जाते हैं। तो इसे सेकने के लिए आप बटर का ही यूज़ करें, उससे टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। वैसे आप चाहें तो घी या फिर ऑयल से भी सेक सकते हैं, लेकिन बटर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इन टिक्कियों को आप मीडियम टू लो फ्लेम पे सेकें, टिक्कियाँ बहुत ही अच्छी सिकेंगी। और आप इन टिक्कियों को और भी फीलिंग बनाने के लिए चाहें तो इन्हें पराठे में रैप कर सकते हैं या फिर ब्रेड के ऊपर जैसे कि केचप में लगाते हैं वैसे भी आप दे सकते हैं, जैसे कि बर्गर वगैरह देते हैं, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। वैसे मैं इन टिक्कियों को ऐसे ही देती हूँ क्योंकि अभी को ऐसे ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। ट्राई कीजिएगा, बहुत स्वादिष्ट recipe है। और ये मैंने स्वीट वाले मखाने रखे हैं, मतलब जैगरी वाले। आप चाहें तो इन्हें शाम में भी बना सकते हैं जब बच्चों को थोड़ी भूख लगती है। बहुत ही अच्छी recipe है। अब बना रही हूँ नेक्स्ट recipe. नेक्स्ट recipe मैं बना रही हूँ बहुत ही यूनिक तरह का पराठा। तो मैंने यहाँ पर सिंपल आटे में नमक डाल करके इसे गूँथ लिया है। आटे को बहुत ज़्यादा टाइट नहीं गूँथेंगे, सॉफ्ट ही गूँथ करके तैयार करेंगे। आटे को रखते हैं अभी साइड में और बनाते हैं इसकी स्टफिंग। तो मैंने लिया यहाँ पर पनीर। अब क्या करेंगे ना कि इसे कद्दूकस कर लेंगे ताकि अच्छे से बारीक हो जाए। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज, दो चम्मच के करीब ही है। साथ ही बारीक कटा हरा धनिया और पुदीना।
आप चाहें तो इसमें अपने अकॉर्डिंग सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि कद्दूकस करके गाजर वगैरह। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच जीरा, स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर और साथ ही थोड़ी सा पिज़्ज़ा सीजनिंग। बच्चों के लिए बनाएं या फिर बड़ों के लिए, उसमें तरह तरह की चीज़ें आप ज़रूर से ऐड करें, जिससे कि उसमें काफ़ी सारा फ्लेवर ऐड होता है और बच्चों को बहुत पसंद आता है। वरना मैंने कई लोगों को देखा है बच्चों के लिए सिंपली नमक वगैरह डाल करके बना देते हैं, टेस्टी नहीं आता है, बच्चे खाएंगे क्या। तब एक बार इसी तरह से ट्राई कीजिएगा, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। अब मैं यहाँ ले रही हूँ आटे की लोई, बना रही हूँ लच्छा पराठा पनीर का, लेकिन बहुत ही यूनिक स्टाइल में। तो हम क्या करेंगे कि आटे की लोई बना लेंगे और इसमें पनीर की स्टफिंग करेंगे। पनीर को अच्छे अमाउंट में भरें जिससे कि टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। इस तरह से अगर आप एक बार लच्छा पराठा बनाएंगे ना, पता ही नहीं चलेगा कि इसमें हमने पनीर की स्टफिंग की है। तो क्या करेंगे ना कि इसे बेल लेंगे हम, जैसे कि हम आलू के पराठे, पनीर के पराठे बनाते हैं, सिंपली वैसे ही इसे बेल लेना है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा सा थिक ही रखना है। अब मैं ऊपर में लगा रही हूँ इसमें थोड़ा सा ऑयल, आप चाहें तो यहाँ पर बटर या फिर घी भी लगा सकते हैं। थोड़ा सा इसमें छिड़क देंगे सूखा हुआ आटा। ऐसे इसी तरह से हम पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से बारीक बारीक मतलब लंबा लंबा काट लेंगे। आप चाहें तो चाकू से भी काट सकते हैं, लेकिन पिज़्ज़ा कटर से बहुत जल्दी से ये कट जाते हैं। इस तरह से अगर आप लच्छा पराठा बनाते हैं ना, आप चाहें तो इसके अंदर आलू की फीलिंग कर लें या फिर कोई भी मिक्स वेज वाला भी फीलिंग कर सकते हैं। पराठे बहुत ही अच्छे बनते हैं। अब इकट्ठा कर लेंगे यहाँ पर और इसे अच्छे से हम टाइटली रोल कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा आपको इसे दबाना नहीं है, नहीं तो जो इसके लेयर्स हैं ना वो दब जाएंगे आपस में। तो यहाँ पर आप सिंपली हल्के हाथों से इसे रोल कर दें और राउंड शेप दे दें। देखिए बिल्कुल इसी तरह से ऊपर से वापस से सूखा आटा लगाएंगे और इसे हम बेल लेंगे। इस तरह के पराठे बच्चों को बहुत पसंद आते हैं, कुछ अलग लगता है। नॉर्मली तो हम भरवा पराठा बनाते ही हैं बच्चों के लिए, लेकिन एक बार इस तरह से ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने इसे बेल लिया, बहुत ज़्यादा पतला नहीं किया, हल्का सा थिक ही रखा है। पराठे को हम सेक लेंगे, लेकिन इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे सेकिएगा ताकि पराठे अंदर से अच्छे से सीकें। ऊपर से मैंने थोड़ा सा घी लगाया है। अब क्या करेंगे ना कि पराठे को एक साइड अच्छे से सेक लेंगे, उसके बाद दूसरे साइड सेकेंगे। जिस साइड मैंने सेक लिया है ना, उस साइड मैं ऊपर से थोड़ा सा चीज़ ग्रेट कर रही हूँ। और ये प्रोसेस चीज़ है, जब भी बच्चों को लंच बॉक्स में आप चीज़ देना तो क्या करें ना कि प्रोसेस चीज़ का ही यूज़ करें, क्योंकि मोज़रेला चीज़ ठंडा होने के बाद काफ़ी ज़्यादा चुई हो जाता है और हार्ड भी हो जाता है। ऊपर से मैंने इसमें थोड़ी सी पिज़्ज़ा सीजनिंग ऐड की थी। बहुत ही स्वादिष्ट recipe है दोनों ही और काफ़ी हेल्दी है, वो तो आपने देखा ही, लेकिन बच्चों को खिलाने का बेहतर तरीका है। ट्राई करके देखिएगा, बहुत पसंद आने वाली है बच्चों को। और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कैसी लगी दोनों ही recipe. मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.